नमस्कार, astro tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। मकर संक्रांति के पावन पर्व की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आइए जानते हैं कि मकर संक्रांति के दिन क्या दान करने से मनोकामना पूर्ण होती है। देखिए, मकर संक्रांति का पावन पर्व बहुत महत्वपूर्ण है। शास्त्रों में इसके महत्व को बताया गया है। धर्म ग्रंथों में वर्णन आता है कि मकर संक्रांति के पावन अवसर पर देवता धरती पर आते हैं। तो इस दिन जो लोग तीर्थ क्षेत्रों में जहां पवित्र नदी हो वहां जाकर स्नान करते हैं तो वहां उन्हें देवताओं का विशेष आशीर्वाद मिलता है, क्योंकि तीर्थ क्षेत्र में ही देवता आते हैं। तो आप हरिद्वार में जहां गंगा नदी है वहां जा सकते हैं, प्रयागराज में जहां गंगा नदी है वहां जा सकते हैं, वाराणसी में जा सकते हैं। तो जहां जहां गंगा है वहां जा कर के स्नान करिएगा, आपको एक अलग ही पॉजिटिविटी मिलेगी। तो क्या करना है, मनोकामना की पूर्ति के लिए कोशिश करना है कि गंगा नदी में स्नान करें मकर संक्रांति के दिन प्रातःकाल स्नान करके भगवान सूर्य को अर्घ दें। इसके बाद मनोकामना की पूर्ति के लिए आपको कुछ चीज़ों का दान करना है। क्या दान करना है? जब आपने स्नान कर लिया, भगवान सूर्य को अर्घ दिया, तो उसके बाद तीन चीज़ों का दान करना है: चावल, दाल और तिल। नोट कर लीजिए, चावल, दाल और तिल, ये तीन चीज़ें कम से कम 11 गरीबों को दान करें। 11 पैकेट बना ले, जैसे एक एक किलो चावल ले लें, आधा आधा किलो दाल ले लें और कम से कम 250 ग्राम एक पाव तिल ले लें। ऐसे पैकेट बना लें और उसमें कुछ दक्षिणा रख लें, जितनी आपकी सामर्थ्य हो दक्षिणा रख करके 11 गरीबों को दान कर दीजिए मकर संक्रांति के दिन। तिल का दान बहुत महत्वपूर्ण दान माना जाता है, हमारे जीवन के नेगेटिव कर्मों को काट देता है। इसीलिए मकर संक्रांति के दिन तिल का सेवन किया जाता है। तिल के जो लड्डू बनते हैं, तिल के जो भी पकवान बनते हैं वो खाए जाते हैं। तिल का दान किया जाता है। तिल का तेल भी जो है प्रयोग किया जाता है। तो तिल का दान अवश्य करिएगा और कोशिश करें कि ये जो दान है सुबह सुबह कर लें तो अच्छा रहेगा। ये करिए, आप देखेंगे आपकी मनोकामना जो भी आपने सोचा होगा स्नान करते समय, भगवान सूर्य को जल देते समय, दान करते समय, अपनी मनोकामना मन ही मन आप जो है बोलते रहिएगा, वो मनोकामना आपकी अवश्य पूर्ण होगी। तो आप सबको मकर संक्रांति के इस पावन पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं और ये पूरा साल आपका बहुत अच्छा बीते, आपके जीवन में सुख बढ़े और आपकी मनोकामना पूर्ण हो। नमस्कार।
Astro Tak app पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।